यह जो comparison operator के लिए मैंने folder एक बना दिया अलग से और अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पर आके एक heading लगा जिता हूँ यह सिक्स अरा अचा comparison operators में कोई ऐसा चेंज आया नहीं है यह सिक्स में वो यह सारा लेकिन यह सिक्स लिखने का मकसद यह क्या आप आप से अगर कोई क्योंकर इंटर्व्यू में डिफरेंट जगाव पर जाते हैं तो बंदे ने आपसे लफाजी करते हैं बड़ी यह सिक्स व सही है सही है तो यह सिक्स कॉंपरेजयन और लिखने का मतलब यह है कि जो भी हम पढ़ रहे हैं यह सिक्स में वही है कोई अपडेट कॉंपरेजन अपरेटर में नहीं हुए है ओपरेटर जाएं अपरेजन आप्रसों लिगर अच्छा एक इफ लगा देता हूं मैं चुनना मुनना से यहां पर क्योंकि इफ के अंदर ही लिखा जाता है जाद अधर बल्कि छोड़ो इफ नहीं लगाते हैं अलग से करते हैं मैंने का let num1 equals 5 num1 equals 5 कर दिया है मैंने और मैंने का गए यार result equals to और मैंने बोले num1 less than 6 ठीक है यह मेरा user input है imagine कर लो इसको user ने कुछ input दिया है और यहां पर मैं क्या करता हूं इसको क्योंकि comparison operator ना बिल्कुल plus minus के operator कीता रही है अच्छा imagine करो यहां पर ऐसे प्लस लगावा होता तो क्या होता नम 1 प्लस 6 11 हो जाता तो result में क्या चला जाता 11 ठीक है प्लस को operator हमेशा एक number return करता है अच्छा तो यह less than और greater than जो ना यह comparison operator जितने भी है in general वो सब boolean return करते हैं अच्छा तो अब यह मुझे कौन सोच के बताएगा कि boolean में true return करेगा या false करेगा आच्छा बिल्गुल सही है क्योंकि इसको कैसे resolve करेगा यह नम 1 की जगा पे इसकी actual value आ जाएगी जो के 5 इस वक्त ठीक है तो result के अंजर क्या चला गया true चला गया ठीक है अच्छा result को हम क्या करते हैं नीचे थोड़ा सा print भी कर देते हैं ठीक है मैंने result को यहां पर क्या कर दिया print भी कर दिया तो अगर मैं सही हूं कि true आएगा तो उसको चला के भी देख लेते हैं कि वाकई true आ भी रहे कि नहीं आ रहा है यह कौन सा खुला गया अच्छा यह पराना code खुला गया ना copy path ES6 comparison operator ठीक है result में true आ गया बिल्कुल सही है इसमें कोई question कोई सवाल तो नहीं किसी का अच्छा हमारे पास कितने तरह के comparison operator अजरा सबको copy करके नहीं इदर ले आते हैं यह हैं वो सारे comparison operator हम एक एक करके सबको चला के देख लेते हैं बस होगी है मसलाल हमारा अच्छा अच्छा तो सबसे पहले हैं equals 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 क्या करता है इक्वैलिटी चेक करता है और यह तीन equals लगाने का एक purpose है दो equals होता है एक तीन equals होता है हम दोनों को देख लेते हैं कि क्या करता है वो अच्छा यह क्या चेक करता है equality कि अगर इस तरफ वाला जो है ओपरेंट वो इस तरफ वाले के equal है यह नहीं है ठीक है ऐसे operator जिनको दोनों तरफ ओपरेंट चाहिए होता है इसको हम binary operator कहते हैं सही न यह बता चुको हम शायद पहले तो जैसे plus है minus है multiply divide यह सारे operator क्या है binary operator है इसको दो ओपरेंट चाहिए होता है मतलब two plus कुछ होगा दो नंबर चाहिए होता है तो यह binary operator है इसको भी क्या चाहिए एक तरफ इदर चाहिए number और एक तरफ इदर ठीक है इसको हम बोलते है operands तो दो ओपरेंट इसको चाहिए एक left पर एक right पर और बीच में operator होगा अच्छा अब अगर यह दोनों equal हुए तो यह true return करेगा अगर दोनों equal नहीं हुए तो यह false करेगा ठीक है अच्छा तो हमें काम करते है इसको भी six करते है और यह तो पहले से six है तो अब इसको true return करना चाहिए चला के देखते है ठीक है इसने true return कर भीया अच्छा अब imagine करें अगर कि एक तरफ six है और एक तरफ five यहां पर है तो अब क्य लेकिन six किसमें हो? string में हो तो क्या यह true होना चाहिए यह false? false हो जाएगा ठीक है आगे देखते है false हो गया सही है दोनों तरफ data type भी same होनी चाहिए six तो लिखा और number में होना चाहिए अच्छा एक तरफ string में एक तरफ number अब अगर मैं यहां पर भी string में कर दूँ six तो क्या ह हो गया अब true हो गया यह refresh किया true हो गया क्योंकि दोनों तरफ string एक जैसा है ठीक है अगर यहां पर लिखाव है car और यहां पर भी लिखाव है capital C से car तो क्या ही है यह false है क्योंकि javascript case sensitive है small letter का जो car है वो capital letter के car से equal नहीं है तो यह false है ठीक है false हो गया अच्छा अगर मैं इसक सीस इसका भी small गर्द हो तो सेम हो गया अब यह true है यह true हो गया ठीक है यह समझा है कि comparison operator जो है वो आप number पे लगा सकते है जो equality वाले की बात हो लिए और string पे लगा सकते है लेकिन वो same होना चाहिए अगर string है तो दोनों string और उसके अंदर का data भी same अगर दोनों number है तो दोनो number और उसके अंदर का number भी same होना चाहिए अच्छा एक चीज़ा double equals to ठीक है अच्छा double equals to recommended नहीं है double equals to आपको अपनी coding में कोशिश करना है कि आप कभी भी use ना करें अब हमेशा triple equals to लगाएंगे सब books में recommend किया जाता है और for the obvious reasons अब यहां पे अगर लिखा है 5 और यहां पे तो यह तो पहले ही equal ता लेकिन अब अगर यह string में भी होगा ना तो भी true करेंगे क्योंकि यह double equals यह क्या है loose checking है strict checking नहीं है loose checking में होता है कि just value को देख रहोता है data type को नहीं देखता ठीक है तो यह अगर string में एक तरफ हो गया और एक तरफ नंबर में है लेकिन अंदर की value 5 ह तो इसको true कर देता है तो देख लेते हैं यह true कर भी है तो यह loose checking है strict checking है और एक loose checking है तो यह लेकिन आपने use कभी भी भी नहीं करना है इसको कोशिश करना है कि अब use ना करें तो हम इसको छोड़ देते हैं ज्यादा detail में भी नहीं जाते है इसके triple equals to ही देखते हैं अच्छा ए यह उपर 5 है यहाँ पर मैंने लिख दिया 6 तो 5 is not equal to 6 यह पास सही है तो यह true कर देखा है ठीक है refresh किया true कर दिया सही है not equal to भी समझा गया equality देख लिया not equal to अच्छा not equal to में भी lose है यह lose checking है लेकिन यह भी आपने यूज कभी भी नहीं करना है आपने हमेशा strict checking ही लगानी है जो 3 equals to होला है अच्छा यह less than और greater than यह हम करके पहले ही देख चुके हैं अब less than equals to क्या चीज है less than equals to यह चीज है कि अगर मैं less लगाता हूं यहां पर अगर मैं less than लगाता हूं ठीक है एक तरह 5 लिखाव है यहां पर 5 आगया तो 5 less है 6 बड़ा है अभी तक तो यह true है लिकिन जब यह 6 हो जाएगा तो अब यह क्या हो गया अब यह equal अब नहीं हुआ है यह true क्योंकि 6 less than 6 यह बात false है तो म यह वाला साइड है वह छोटा हो यह बराबर हो दूसरे वाले साइड के तो इसमें इसकी भी जुरूत पड़ती है संटाइम आपको कि आप ना जब यह चैक करा जाते हैं कि छोटा हो यह एक्वल्ट हो जैसे अभी हमने थोड़े दर पहले ग्रेट चैक वाला बनाया था त तो उसमें आप क्या कर सकते थे उसमें आप यह वला उपरेटर यूज करते ना तो वो 69 59 और 79 जो मैंने लखा था ना मैं उसकी जगा पूरा 70 लिखता पूरा 60 और पूरा 50 लिखता और साथ में यह एक्वल्टू की लगा ज़ता ठीक है तो यह एक्वल्टू ग्रेटर देन यह लेस दन इक्वल्स टू ग्रेटर दन इक्वल्स टू यह दोनों आप समझ चुगें किस तरह गाम लगता है तो यह जितने भी कॉम्पैरजन ऑपरेटर से यह हमने सब ने सब डिसकस कर लिए अच्छा अब एक बात और अब इमैजन करें इक्वालिटी के ऑपरेटर में तो हमने देख लिया कि अगर नंबर की जगा स्ट्रिंग मिल जा तो क्या होगा अब यह मुझे बताओ कि यह लेस देन ग्रेटर देन में अगर नम वन इस लेस देन और यहां पर मैं इसको देता हूं इस्ट्रिंग में सेवन मतलब एक तरफ नंबर है और एक तरफ क्या है इस्ट्रिंग है यह दोनों तरफ इस्ट्रिंग है मिसाल के दौर पे अभी यूजर का इंपुट हिटा देता है मैं हाथ से लिख देता हूं यहां ताकि ज्यादा असानी रहे मैंने का भई 4 है 4 less than 7 कौन मुझे बताएगा कि किस तरह करने से किया भी सिर्ख प्रॉफॉस हैंगा और क्यों हैंगा अ इसा कितने ओंड़ के घ् 않는 ऑद थे यह थैक्तर देराया तो देरा जिन लोगों को थोड़ी बाद कुछ लोगों को आती भी है प्रोग्रामिंग यहां पर इस लास में तो मतलब वो भी अपनी राय दे सकते हैं जनको नहीं आती है वो भी अगर मैं इसको 8 कर दूँ अगर तो भी true रहना चाहिए आपकी लॉजिक के हसाब से क्योंके देखो प्रोग्रामिंग लैंविज भी तो किसी बंदे ने बनाई होगी ना आप होते तो क्या करते है नहीं पहले 4S है ताना तो यह true देता था अच्छा एक दोस्त यह कह रहे है कि जैसे इनों ने कहाता कि यह तो ट्रूथी वैल्यू है इधर भी ट्रूथी वैल्यू है तो पहले इनका वो करते हैं तो मतलब अगर मैं ऐसे कर दूँ तो फिर भी true रहना चाहिए इनके लॉजिक के असाब से वो देखते हैं कि होता है फिर आपका वाला भी टेस्ट करते है है यह फॉल्स हो गया तो इसका मतलब है कि कुछ क्राइटेरिया है यह ऐसा नहीं है कि ट्रूथी ट्रूथी का चक्कर नहीं है आप क्या करें कि इसको नंबर में कर ले गई है तो आपकी इनकी बात थोड़ी make sense लग रही है क्योंकि प ठीक है तो जड़ा एक दो और इंपुट देगे देखते है इसको अच्छा एक काम करता हूं मा अच्छा आपके hypothesis के साब से अभी क्या answer होना चाहिए true होना चाहिए कि 8 छोटा है और 10 बड़ा है ठीक है आइपका hypothesis सही होना चाहिए तो true होना चाहिए देखते है true होता या नहीं होता यह फाल्स हो गया आपका hypothesis भी fail हो गया जी आप क्या कहरें एक काम करते हैं एस की character का chart निकाल लेता है एस की chart उस में से हम देखते है नंबर का किसका ज्यादा है किसका चोटा है जो एस की character है अच्छा जी आप क्या करें अभी वो आपका भी देखते हैं अच्छा S की करेक्टर में जो 0 का S की कोड है वो 48 है और 57 का जो S की कोड है वो 57 9 का S की कोड है ठीक है यह चक्कर है तो 10 का तो S की कोड है यह नहीं 10 को कैसे करेगा करिए 1 नहीं मतलब 10 का फिर यह क्या बना देगा 1 और 0 49 48 तो काफी बड़ा हो जाना चाहिए लेकिन वो 10 को छोटा बता रहा है average तो average यह होगा बला हाँ बही क्या करेदा तुम बेट्स का अब ज्यादा बिट्स का लिए उसको बुल्द अब्स को बड़ा तो एक काम करता है नहीं अभी तो ज्यादा बिट्स का लिए नहीं और यह एक कारेक्टर है तो अगर इसको छोटा समझे और इसको बड़ा समझे तो तो प्रूव होना चाहिए ना लेगिन अभी हो रहा है false क्या खियाल है कि कुछ सोचे दरा दिमाग लणा है क्या हो रहा है यह चक्कर क्या है कुछ तो कर रहा है क्योंकि एक दफा टू दिया है एक दो दफा और फिर फॉल्स भी दिया एक तो बार तो कोई क्राइटेरिया तो होगा जिसको यह फॉलो कर रहा है नाइन पर यह चल रहा है नाइन बड़ा है नाइन बड़ा है एट छोटा है इतने पर यह सही है इतने पर ये सही है, true है, लेकिन जैसे इसको आप 10 करेंगे न, तो 10 चोटा हो जाता है, string की length नहीं है, अगर string की length होती तो इसकी ज्यादा ये बड़ा होता, खाली first character भी नहीं ले रहा है, खाली first character भी नहीं ले रहा है, चलो, इसका खाली first character zero कर देता हूं, 08 और ये 10, ठीक है, आजो, वैसे अभी ये true हो जाएगा, लेकिन वो इस वज़ासे नहीं होगा, पहले character की वज़ासे, ठीक है, true ये हो गया, लेकिन पहले character की वज़ासे नहीं है, अच्छा, पहले character की वज़ासे चक्कर नहीं है, मुझे पता है हूं, इसको मैं सोच रहा हूं कि ऐसा number लिखो कि ये वाली बात फॉल्स होज़ा है, पहले character की रहानी कुछ सोचना पड़ेगा न मुझे भी, अच्छा, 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 पहले character की चक्कर है, लेकिन ये थोड़ा, मैं कुछ और वर्ट सुनना चाहरा था, जो आपने ही बताया, लेकिन आपने बात सही कर दी है भी फिलाल, और बंदे वताओ, अमेरे गौर से सोचाना तो बात य अच्छा, पहले character कोई देखता है, अच्छा, जीरो नाइन कर दो इसको, 10 को, जीरो नाइन, तो ये छोटा है और ये बड़ा है, ये true आएगा, सही है, ये true आजाना चाहिए, ये true आगे, नहीं हमें false नहीं लाना, हमें ये पता लगाना है, ये criteria क्या है, मुझे तो बता है लेकिन ये brainstorming का सवाल है, कोई सही गलत नहीं है, ये तो बड़ी अच्छी बात कि दुमना, ये कह रहे हैं कि अगर पहले character को सिर्फ वो देखता है, तो फिर ये इसमें तो दोनों 0 है, ये बिल्कुल सही बात क्यों था है, ये second वाले हो, तो जब वो पहला दोनों सेम होगा ये बिल्कुल सही बात है, इस चीज का एक नाम है, इस चीज का नाम है, इस चीज का नाम है dictionary order, ये जब string आता है, comparison operator, जब string मिलता है उसको, यनि number होता है, तो number तो छोटा बड़ा देख लेता है, इसली वो, लेकिन string अगर उसको मिल जाता है, दोनों साइड पे, तो फिर उ साल के तोर पे, dog और cat, dictionary order में पहले कौन आता है, वो छोटा है, ठीक है, तो ये छोटा है, ये बड़ा है, तो यहाँ पे क्या जाना चाहिए, false, ठीक है, देखते है, false, ठीक है, तो ये dictionary order को देखेगा, अगर इसको string मिल गया, अच्छा, dictionary order में, five, और ten, इन में सब कौन पहले आएगा, five पहले आएगा, ये ten पहले आएगा, dictionary order में, ten पहले आएगा, ठीक है, false हो गया, अच्छा, इसका में तुम्हें दिखा भी देता हूँ, कि ये ten पहले कैसे आएगा, वो dictionary order को follow करते है, न, GitHub की repository हमारी, तो देखो न, यह क्या हुआ वब, ये देख रहे हो, dictionary order में पहले one है, फिर ten है, eleven है, फिर two है, फिर three है, क्योंकि dictionary order में क्या होता है, वो पहले character को पहले देख रह उता है, पहला character सेम उत तो दूसरे विदखते है, तो one मेंग और ten में पहले तो यहां से चार्टर सेम होता है इसके बाद 10 है उसके बाद 11 होता लेकिन 12 मौजूद ही निया तो फिर 2 ठीक है घर यहां पे 31 होता तो 31 कहां पर आता है 3 के बाद आता है, सही है, तो यह dictionary order हमने समझ लिए कि, नहीं असल में वो तो number तो मैंने इसली दिया था, आपको confuse करने के लिए, देखो जब बंदे के बाद प्रॉब्लम आती है, तो बंदा सोचता है, जोर पड़ता है दिमाफ के तोड़ा, ठीक है, वो तो मैंने इसली number लि सब लोग और सोचते सोचते पहुंच गया है वहाँ तक, यह बड़ी बाद है, यह this is called problem solving, कि इस class में जो लोग बैठे हैं, तकरीबन सारी लोग almost पहुंच गया थे, कि यह अर अच्छा है, इस तरह का कुछ हो सकता है, ठीक है, तो this is called problem solving, कि आप देखते हैं अच्छा है, अच्छा है, और ट्राइ करते हैं, नहीं हो रहा है, फिर ultimately आप पहुंच जाते हैं, यह ऐसे हो गई, हलागे ना अपने documentation पढ़ी official, कि उन्होंने कुछ लिखा है, मैं बस यह आप से पूछ रहा था, और मैं उसको लगा लगा के देख रहा था, मैंने का नहीं होना चाहिए इसे नहीं हो रहा है, हम उसको verify कर रहा है, अच्छा यह hypothesis दिया गया, यह bids की वज़ा से भी हो सकता है, length चेक कर रहा होगा, तो हमने length लगा के देखी, नहीं होगा, तो वो एक point पहा के पता चल गया होना, तो यह problem solving यह होती है, यह problem solving के practice हो रही है, आपके अच्छा, तो यह comparison operator को हमने दो तरीके से देखा, एक तो यह देखा, कि भाई अगर इसको number मिलता है, तो वो उसको compare कर लेता है, number को compare करना बड़ा easy है, ठीक है, लेकिन अगर उसको non-numeric values अगर कोई मिल जाती है, तो फिर वो क्या करता है, उसको string जैसे के है, उसको वो dictionary order पे चेक करता है कि जो dictionary order में पीछे है, पहले है, उसको वो कम consider करता है, जो आगे उसको ज्यादा consider करता है, ठीक है, अच्छा, इसमें कोई ऐसी चीज़ मैंने छोड़ तो नहीं दी, जी, यह भी एक अच्छा सवाल है, तो एक capital C से card लिखते हैं, और एक small C से card लिखते हैं, तो मैंने का capital व बड़ा है, अब देखते हैं क्या बताता है, यह मुझे भी नहीं बता वैसे, यह true बता रहा है, अच्छा, अगर मैं इसको छोटा कर दूँ और उसको बड़ा कर दूँ तो false हो जाना चाहिए, अगर कुछ capital small का चक्कर अगर है तो false हो गया, ऐसा क्यों हुआ? सबस्क्राइबस का capital पहले आता है, capital letter का a चाहिए हो 65 से शुरू होता है, और small letter का 97 से शुरू होता है, 97, 98 पर smaller पूरी संती है, वी सुछी है, तो वह small वाला ड़ा असल में बात में आता है, S के चाहिए, मतला dictionary order है, S की सही है, अगर A पहले है, B बात में, C बात में, तो वैसे तो हमारी जो फिजिकल डिशनरी होती है उसमें तो कैपिटल इसमाल का सीन नहीं होता लेकिन चूँके हम कंप्यूटर प्रोग्राम में और ये केस सेंसिटिव है तो यह यानि नॉर्मल डिशनरी से इसको रिलेट भी नहीं कर सकते हैं यह उसमें नहीं होता ही हमारे इसको और मैं अगर मैं 2 यह दो क्यों यह लगादुं एक सा थे होवज कारेग्टर कैरेक्टर जो यह हो इन में से कौन सा पहले आता है तो जिक्शनरी में कॉछल पर होते भी इन Mehak होतेगी उसमें तो होते भी नहीं है कKeunglles हुआज को द Zachney sch कोई translation थोड़ी है तो यह की है हर जुबान में question mark बस बोल्टा करते थे यह ज्यादा में ज्यादा यह करें और क्या जरी है लेकिन हमारे पास तो dictionary order जो हो S key का chart है तो S key के chart में दोनों में से जो भी पहले आता होगा मुझे नहीं पता कौन सा पहले आता है तो उसे साब सही इसको decide कर लेगा अच्छा इस string में पिर space भी होता है इस पेस को भी count करें गई है अगर पहला character space है और दूसरे में नहीं है तो space का जो S key code होता है वो 32 हो तो 32 क्या है कि जाहरे इसका पहला character हो इस वाले से छोटा है तो यह drew देगा क्योंकि मैंने पहला character space कर दिया है पहले यह false दे रहा था क्योंकि पहले इसमें क्या था? small था पहला character तो यह हमने छोटी मोटी ऐसे activity की मेरा खहल है काफी हमने इसमें discuss कर लिए यह भी अच्छा सावाल है कि यह तो चलो दोनों साइड इस्ट्रेंगा तो यह बात हो गई लेकिन एक साइड अगर number नहीं एक तरफ यह cat लिखावे एक तरफ लिखावे 5 तो क्या होगा? अच्छा यह मुझे भी नहीं बाता है सही है? मुझे भी नहीं बाता है देखते हैं करके? टाइम तो है मारे पास अभी एक तरफ cat है एक तरफ 5 है हमने का cat छोटा और 5 बड़ा है तो यह false है यह cat को यह बड़ा consider करता है 5 को यह छोटा consider करता है तो कितना बड़ा consider करता है 500 देखते हैं 500 कर दिया मैंने किस पॉइंट पे जाके true होता है अभी भी false है बहुत सारे 0 लगा दिये false तो क्या ऐसा है कि मैं कोई भी number लिख दूँ या कोई भी string लिख दूँ तो वह ऐसा ही रहेगा तो मैं scared कोटा के सिर्फ एक a लिख देता हूं अगर string integer का चक्कर है तो फिर अगर string हमेशा वड़ा है number हमेशा चोटा है तो फिर तो इसमें भी same रहना चाहिए false रहना चाहिए इसमे false है कुछ इसी तरह कहीं लग रहे है वैल यह मुझे बता नहीं कि यह नॉमिना क्या है यह एसकी से नहीं चेक कर रहे है नहीं कि जो अच्छा एक काम हम और कर सकते हैं अगर एक तरह स्ट्रिंग में 5 लिख आगा है क्योंकि A तो नहीं है न अगर S की देख रहा है तो 5 का स्की कोड है और यहां 5 का स्की कोड है तो मैंने का 5000 बड़ा है और 5 चोटा है क्या ऐसा है यहां पर true देदी है अच्छा किस पॉइंट में आगी है सिर्फ 5 कर दिया है अब false हो गया 6 कर दिया तो true हो गया अच्छा तो अगर एक तरफ string और एक तरफ number है तो फिर इसको यह parse कर लेता है इसको parse कर लेता है दूसरे वाले को भी शायद ही है नमबर में parse कर लेता है बट बहतर यह है कि अगर दो numbers है न आपके बस तो आप उसको parse करके ही उसको आप comparison operator पे डाले क्योंकि हमने यह देखा है कि अगर मतलब अगर एक तरफ 5 और एक तरफ 6 है तो अगर दोनों string में तो उसको dictionary order में लेता है दोनों number है तो उसको compare करता है अब एक तरफ string एक तरफ number है तो भी उसको parse करने की कोशिश कर रहा है बट बहतर यह for the safe side कि हम उनको number में convert करें शुरू में ठाके यह हमें ambiguity ना है कि अच्छा है यार पता नहीं यह करें या पता नहीं को करें हमें for sure हमें पता हो कि अच्छा है यार दोनों side string है तो dictionary order दोनों side number है तो proper comparison ठीक है just to make sure ठीक है ऐसे लिखके मैं इसको छोड़ देता हूं फिलाल अच्छा अब आगे लेखते हैं हमारे पस क्या है if else हमने पढ़ दिया हमने ternary operator पढ़ दिया good yas अच्छा अब हमने ने logical operators पढ़ना है लेकिन मेरा खहले है logical operators आज नहीं पढ़ते क्योंके वारे पंद्रा मिनट है तो इसमेरा कुछ छोटा मोटा टास्क कर लेते हैं क्योंके ये इसकी एक लंबी थियूरी एक कहानी है जो मैं पहले सुना हूंगा आपको उसके बाद ये पिर हम उसका code लिखेंगे तो वह कहानी सुनने वाला एक तो अभी आपका बचा भी नहीं होगा आपके अंदर भी तीन गंटे से आपको तो वेल तो ये अब भी नहीं कर सकते हैं आज की क्लास को में यहीं तक रखते हैं